अपनी मालकिन के साथ कुत्ता ने भी पास किया ग्रेजुएशन, मिली डिगरी पालतु जानवर इंसान के साथ रह रह कर वो भी उसी की तरह हरकत करने लगता है वो कई बातें सीख जाता है जो इंसान करता है ऐसे ही इंसान की तरह ही एक पालतू कुत्ते ने अपनी पढ़ाई पूरी कर ली है जी हा ना आपको यकीन नहीं ही रहा होगा लेकिन ये सच है जिसके बारे में हम बताने डा रहे हैं आपको बता दें अमेरिका के नियोर्क में क्लाक असन यूनिवर्सिटी पढ़ने वाली 25 वर्ष ये अपंग लड़की बिटनी हॉले कर डॉगी ग्रिफिन ने कुछ ऐसा ही काम किया है आपको बता दें हाल ही में प्रतिभाशाली डॉगी ग्रिफिन डिप्लोमा से भी नवाजा गया है दरसल कुछ समय पहले बिटनी हॉले ने क्लाक असन यूनिवर्सिटी से औक्यूपेशनल फेरेपी में मास्टर डिगरी पूरी की लेकिन इसके साथ साथ उनके चार साल के सर्विज डॉगी ग्रिफिनल को भी डिप्लोमा दिया गया जिसे वे एक पॉर चार प्रिजन प्रोग्राम के तहत लाई थी ब्रिटनी हॉलेवील चेयर पर जिंदगी गुजार रही है ब्रिटनी डॉगी ग्रिफिन को लेकर कहती है कि मैंने पहले दिन से ही उसे ग्रेजुएट होने के लिए प्रोच साहिद किया था वो हमेशा वही सब करता था जो मैं करती थी उन्होंने कहा कि ग्रिफिन काफी तादाद में फेजिकल टास्क पूरे करता है जैसे वह दरवाजे खोलना, लाइट खोलना और जरा से इशारे पर उन तक चीज़ें पहुचाना काफी बेहतर तरीके से जानता है लेकिन सबसे जरूरी बात है कि ग्रिफिन की मदद से ब्रिटनी को डिप्रेशन, ठकान पैदा करने वाले भयंकर, दर्ब से आराम मिलता है ब्रिटनी कहती है कि जब वे सर्विस डॉगी के लिए पोड़ चार प्रिजन पहुची थी तो वहाँ काफी संख्या कुट्ते मौजूद थे लेकिन कुछ डॉगी हुईल चेर की वज़े से ब्रिटनी के पास आने से घबरा रहे थे अचानक ग्रिफिन छंड लाग लगाते हुए मेरे गालों को प्यार में चाटने लगा बता दे कि हौले और ग्रिफिन ने उतरी कैरोलीना में पोर्ट ब्रैग में इंटरनशिप के दोरान काम किया गती शीलता में कमी के साथ साथ मनोसामाजिक विकारों के साथ सेनिकों की सहायता भी की